तो दोस्तों आज से इस चैनल में एक नया सेगमेंट शुरू होने वाला है और उस सेगमेंट का नाम है मोस्ट वांटेड। इस सेगमेंट में क्या होगा मैं आपको बताता हूं। इस सेगमेंट में हम लोग बात करेंगे WWE के मोस्ट वांटेड चीजों के बारे में जो कि WWE फैंस चाहते हैं लेकिन WWE वो चीज कर नहीं रही है। तो वो चीज कब होगी, यानी कि कोई दुश्मनी, किसी की दुश्मनी जो कि WWE फैंस देखना चाहते हैं लेकिन वो हो नहीं रहा है, किसी को टाइटल जीतता हुआ देखना चाहते हैं WWE फैंस, या फिर कोई बिगेस्ट रिटर्न। तो इस मोस्ट वांटेड सेगमेंट में हम वही सारे टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे और ये सेगमेंट डायरेक्ट आपके कमेंट से जुड़ा हुआ है। आप लोग भी कमेंट करके बताइए तो मैं उस सेगमेंट के बारे में वीडियो बनाऊंगा। हम लोग बात करेंगे कि ये टॉपिक्स कब WWE में आ सकती है और इसके आने के चांसेस कितने ज्यादा है। तो आज जो मैंने मोस्ट वांटेड सेगमेंट सोचा है वो है द रॉक के रिटर्न के बारे में। द रॉक के रिटर्न की रूमर्स काफी टाइम से WWE फैंस के सामने आ रही है। पहले हमें लगा कि रॉयल रंबल में शायद द रॉक रिटर्न आएंगे और the Rock thirty man Royal Rumble match जीत के फाइनली रेसलमेनिया में roman reigns को चैलेंज करेंगे अनडिस्प्यूटेड WWE यूनिवर्सल टाइटल के लिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। रॉयल रंबल जीत लिया Cody Rhodes ने और द रॉक रिटर्न नहीं आए और WWE फैंस काफी निराश हो गए। उसके बाद हमें ऐसा लगा कि शायद एलिमिनेशन चैम्बर में द रॉक रिटर्न आएंगे और एलिमिनेशन चैम्बर जीत के एक टाइटल के लिए यानी यूनिवर्सल टाइटल के लिए roman reigns को रेसलमेनिया में चैलेंज करेंगे और Cody Rhodes और roman reigns का मैच होगा WWE टाइटल के लिए, लेकिन ये भी नहीं हुआ। दोनों टाइटल के लिए मैच हुआ roman reigns और Cody Rhodes का और द रॉक रिटर्न नहीं आए और WWE फैंस फिर से निराश हो गए। लेकिन उसके बाद ये न्यूज सामने आने लगी कि रेसलमेनिया में भी roman reigns Cody Rhodes को हरा के अपने टाइटल को बचा लेंगे और ऐसे ही हुआ। roman reigns ने रेसलमेनिया में Cody Rhodes को हरा दिया और अपने टाइटल को बचा लिया। लेकिन अब सवाल ये है कि WWE roman reigns को इतना पुश दे रही है तो आखिरकार roman reigns को कौन हराएगा? तो इस बारे में न्यूज सामने आ चुकी है और वो न्यूज ये कहती है कि इस साल के रेसलमेनिया में यानी कि 2024 के रेसलमेनिया में द रॉक रिटर्न आ सकते हैं और द रॉक roman Reigns को चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर roman reigns को कोई हरा सकता है तो वो है सिर्फ द रॉक। अभी फिलहाल WWE में ऐसा कोई भी सुपरस्टार नहीं है। तो इस बात के चांसेस है दोस्तों कि 2023 के खत्म होते होते तक द रॉक फाइनली WWE में रिटर्न आ जाए। तो दोस्तों आज इस मोस्ट वांटेड सेगमेंट में हमने बात किया है द रॉक के रिटर्न के बारे में। आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग नेक्स्ट मोस्ट वांटेड सेगमेंट में किसके बारे में बात करना चाहते हैं और ये सेगमेंट हर रोज आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में WWE के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.